आपके अपने डीजे सर कोचिंग क्लासेस पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं टॉपिक बाय टॉपिक आपके लिए एमसीक्यू लेके आऊँगा, तो आज बहुत ही शानदार क्वेश्चन सेल मतलब कोशिका के 30 सुपर क्वेश्चन लेके मैं आपके सामने उपस्थित हुआ, जो हर एग्जाम के लिए रामबाण सिद्ध होंगे। तो हम जल्दी से जल्दी क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, कोशिका रचना को सर्वप्रथम देखने का श्रेय दिया जाता है। कोशिका रचना को सर्वप्रथम देखने का श्रेय दिया जाता है। ये चार आपके क्या है ऑप्शन है। और मैंने जो मेरी मैराथन क्लास हुई थी कोशिका, उसमें भी इस क्वेश्चन का जिक्र किया था, ठीक है। तो इसमें ये वाला ऑप्शन नहीं है, ये वाला भी नहीं है और ये वाला भी नहीं है। तो कौन है इसमें? Robert Hooke. कोशिका रचना को सर्वप्रथम देखा, वो देखा रॉबर्ट हुक ने। तो यहाँ हम और भी पॉइंट निकाल लेते हैं। तो देखना दोस्तों, यहाँ जो पहला पॉइंट आता है वो आता है कोशिका के खोजकर्ता। ये हमारे थे रॉबर्ट हुक। सेकंड पॉइंट आता है यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको विशेष ध्यान देने की जरूरत है। आपको इसमें थ्योरिकल क्लास और एमसीक्यू क्लास दोनों आपकी कंप्लीट हो रही है। कोशिका का जनक, कोशिका का जनक, तो ये भी हमारे रॉबर्ट हुक थे। कौन थे? रॉबर्ट हुक थे। अगला जो पॉइंट है, इन्होंने जो कोशिका देखी है वो मृत कोशिका के जनक, मृत कोशिका के जनक, तो ये भी हमारे कौन थे? ये भी हमारे रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक थे। तो यहां से दोस्तों तीन पॉइंट निकल कर आते हैं। कोशिका के खोजकर्ता रॉबर्ट हुक थे, कोशिका का जनक रॉबर्ट हुक थे और मृत कोशिका के जनक भी रॉबर्ट हुक थे। अगला देख लेते हैं हम कि कोशिका जो शब्द दिया, कोशिका शब्द जो हमारा, जो कोशिका जो शब्द दिया है वो भी किसने दिया है? तो वो भी हमारे रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक साहब थे। तो ये चार बात आपको रॉबर्ट हुक के बारे में जानकारी होना चाहिए।
इसका आंसर 4 नंबर का है। अगला हम देखते हैं, अगला है सबसे लंबी कोशिका होती है। इनमें से सबसे लंबी कोशिका होती है। मैंने आपको कोशिका जो पढ़ाई थी थ्योरिकल क्लास, उसमें मैंने आपको एक एक चीज नोट कराई थी। सबसे लंबी कोशिका होती है, सबसे लंबी कोशिका होती है, तो हम देखते हैं कंकाल कोशिका, ये आपका आंसर नहीं है, आरबीसी आपका आंसर नहीं है, और ये भी आपका आंसर नहीं है। तो सबसे लंबी जो कोशिका होगी वो दोस्तों किसकी होगी? तंत्रिका तंत्र की। यहाँ पर हम पॉइंट की बात कर लेते हैं। अगर बात करते हैं हम सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, यह जो प्रश्न है ये मानव ह्यूमन के बारे में पूछा गया, मतलब मानव। तो ये सबसे छोटी जो कोशिका होती है वो होती है मानव के अंदर, वो होती है शुक्राणु की। किसकी होती है? शुक्राणु की। तो ये भी क्वेश्चन आपका बन सकता है। अगला हम बात करते हैं सबसे लंबी कोशिका, सबसे लंबी जो कोशिका है, तो इसका जो आंसर है ये किसकी बात कर रहे हैं अपन? मानव की। तो ये हमारा जो आंसर होगा वो दोस्तों क्या होगा? ये होगा हमारा अंडाणु। इसके बाद हम अगली बात करते हैं और अगला जो क्वेश्चन है वो ये आपको दिखाई दे रहा है, सबसे लंबी कोशिका। तो हमारा जो आंसर है वो है सबसे लंबी कोशिका। इसका जो आंसर होगा वो होगा न्यूरॉन। और न्यूरॉन कहाँ पर होती है? न्यूरॉन वाली कोशिका वो होती है हमारी तंत्रिका तंत्र में। किसमें होती है? तंत्रिका तंत्र में। आगे ये क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं और आपके पेपर के लिए बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन से तीन बातें यहाँ पर सीखी है। अगला क्वेश्चन हम लेते हैं, कोशिका की आत्मघाती थैली किसे कहा जाता है? हमारी क्लास में भी मैंने आपको ये बात बोली थी, आपने क्लास को अगर ध्यान से देखा होगा, और जिसने क्लास को नहीं देखा है वो चैनल पर जाए और वहां पर प्ले लिस्ट में मेरी एक वीडियो है सेल की, उसे देख। तो कोशिका की आत्मघाती थैली मतलब कोशिका की सुसाइड बैग किसे कहा जाता है? तो ये इसमें गोल्जी का आंसर नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं है और केंद्रक भी नहीं है। तो ये कौन है? ये हमारा लाइसोसोम। हम लाइसोसोम की बात कर लेते हैं दोस्त, तो इसको हम लाइसोसोम को कोशिका का परमाणु बम भी कहते हैं। कोशिका का परमाणु बम भी कहा जाता है। कोशिका का परमाणु बम भी कहते हैं। दूसरा जो पॉइंट है दोस्तों वो है, दूसरा जो पॉइंट है इसे कोशिका का सफाई कर्मचारी भी कहते हैं। जो लाइसोसोम होता है वो कोशिका की सफाई करता है। लाइसोसोम होता है वो एंजाइमों का संश्लेषण करता है, और एंजाइम जो होते हैं वो कोशिका के अंदर जो गंदगी होती है, जो अपशिष्ट होते हैं उनको अपघटन करते हैं। तो ये आपके पॉइंट यहाँ से निकल कर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, बहुत ही है, ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? ये मानव की बात कर रहा है, इसका आंसर हृदय है नहीं, इसका आंसर ये भी नहीं है, इसका आंसर ये भी नहीं है, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर ये होगा। इसे ब्लड बैंक कहा जाता है जब हमारे शरीर को, मतलब बॉडी को जब रक्त की जरूरत पड़ती है तो ये वाले हमें रक्त उपलब्ध कराता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसको हम डिटेल में रक्त वाले एमसीक्यू में डिटेल से इसको पढ़ेंगे। अगला वाला प्रश्न है, आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? कल हमने कोशिका की क्लास में भी इसके बारे में डिस्कस किया था। आरएनए क्या है? आरएनए क्या है? पाचन क्रिया में सहायता करना, ये नहीं है। प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, बिल्कुल ये आपका आंसर है। ये प्रोटीन संश्लेषण में सहायता प्रदान करता है, प्रोटीन संश्लेषण में सहायता प्रदान करता है। दोनों नहीं है और इनमें से कोई भी नहीं है। तो हमारा जो आंसर होगा वो ये वाला होगा दोस्तों, सेकंड वाला होगा। क्या होगा? सेकंड वाला। तो यहाँ पर आरएनए की बात कर लेते हैं, आरएनए की हम बात कर लेते हैं तो मतलब जो आरएनए है, आरएनए इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है राइबो न्यूक्लिक अम्ल, राइबो न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। और इसका जो संश्लेषण होता है, इसका अगर बात करें इसके संश्लेषण की, तो ये कोशिका के अंदर एक संरचना होती है, उसे बोला जाता है दोस्तों केंद्रिका। तो केंद्रिका आरएनए का संश्लेषण करती है। जो केंद्रिका होती है वो आरएनए का संश्लेषण करती है।
अगले प्रश्न की हम बात करते हैं और अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला है प्रत्येक सजीव की मूलभूत इकाई। इसके बारे में भी कल हमने जो क्लास में था मैंने बोला एक क्लास आपकी थ्योरी की होगी, एक क्लास आपकी एमसीक्यू की होगी। तो जितने भी एमसीक्यू है वो पूरे इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आए हुए। प्रत्येक सजीव की मूलभूत इकाई है। मूलभूत क्या है? मूलभूत इकाई है। मूलभूत इकाई है मतलब उस जीव की जो निर्माण हुआ वो किससे हुआ है। तो इसका आंसर तंत्र है नहीं, ऊतक है नहीं, अंग भी नहीं है, ये क्या है? ये कोशिका है। इसका जो भी सजीव होते हैं उसकी जो मूलभूत जो इकाई होती है वो कोशिका होती है। क्या है देख लेते हैं। सबसे पहले कोई भी जो सजीव होता है उसका जो निर्माण होता है सबसे पहले कोशिका, कोशिका से क्या बनते हैं? ऊतक। ऊतक क्या बनाते हैं? वो बनाते अंग। और अंग से क्या बनता है? अंग तंत्र। क्या बनता है? अंग तंत्र। और अंग तंत्र के बाद क्या बनता है? हमारी बॉडी, शरीर। तो जो इकाई होगी वो सबसे छोटी इकाई हमारी क्या है? कोशिका। बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद हम और बात कर लेते हैं कोशिका की। एक प्रश्न से हम 4 या 5 क्वेश्चन करेंगे। अगर आज के 30 क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपके 150 MCQ clear हो रहे हैं। तो क्या है यहाँ पर लिख लेते हैं, किसी सजीव की अगर बात करें कि तो यहाँ पर आधारभूत शब्द भी दे सकता है एग्जाम वाला, ठीक है। यहाँ पर आपको मूलभूत शब्द भी दे सकता है आपको। यहाँ पर आपको क्रियात्मक शब्द भी दे सकता है। यहाँ पर आपको संरचनात्मक भी शब्द दे सकता है। और यहाँ पर आपको सबसे छोटी इकाई, यहाँ पर आपको सबसे छोटी इकाई भी दे सकता है। ये सब, इन सब का जो आंसर है दोस्तों वो क्या होगा? वो कोशिका है। वो क्या है? वो कोशिका। वो क्या है? कोशिका। तो यहाँ पर जो कोशिका के बारे में जो छोटी छोटी जानकारी थी वो आपके साथ मैंने शेयर की है। आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो है कोशिका का नियंत्रण केंद्र कहलाता है। मतलब कोशिका पर कौन सा अंग है कोशिका का जो कोशिका पर अपना नियंत्रण रखता है।
तो हरित लवक ये हमारा आंसर नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया ये भी हमारा आंसर नहीं है, तारक काया ये भी हमारा आंसर नहीं है। आंसर हमारा क्या है? केंद्रक है। आंसर क्या है? केंद्रक। तो हम यहाँ पर केंद्रक की बात कर लेते हैं, कोशिका के केंद्रक। इसके जो खोजकर्ता थे दोस्तों, इसके जो खोजकर्ता है वो है रॉबर्ट ब्राउन। कौन है? तो वो है हमारे रॉबर्ट ब्राउन। केंद्रक के जो खोजकर्ता है वो है रॉबर्ट ब्राउन। इसको हम कोशिका का प्रबंधक भी कहते हैं, प्रबंधक भी कहते हैं। इसे हम कोशिका का मुखिया भी कहते हैं। तो मुखिया होता है, प्रबंधक होता है, नियंत्रक होता है, वो कोशिका पर कंट्रोल रखता है। तो यहाँ से केंद्रक के जो खोज करता है वो रॉबर्ट ब्राउन है। कोशिका का प्रबंधक भी कहते हैं, कोशिका का इसको मुखिया भी कहते हैं। तो यहाँ से तीन क्वेश्चन फिर आपके सामने मैंने पेश किए। अगले देखते हैं, आरएनए का संश्लेषण होता है, आरएनए का संश्लेषण होता है, आरएनए का संश्लेषण होता है, ये बात तो क्या है, प्रथम वृद्धि काल में, द्वितीय वृद्धि काल में, दोनों में या संश्लेषी काल। आरएनए का जो संश्लेषण होता है वो दोनों में होता है, दोनों वृद्धि काल में होता है। इसका आंसर क्या होगा? दोनों वृद्धि काल में होगा। ये हमारा आरएनए, ये हमारा क्या है? ये हमारा आरएनए। इसके जो खोज करता थे दोस्तों, इसके जो खोज करता है वो कौन है? इसके जो खोज करता है बहुत इंपॉर्टेंट, वो है मिस्र। ठीक है, इसका जो पूरा नाम होता है दोस्तों वो होता है राइबो न्यूक्लिक अम्ल, राइबो न्यूक्लिक अम्ल है दोस्त। क्या है? राइबो न्यूक्लिक अम्ल। आरएनए कहाँ होता है दोस्तों? तो आरएनए केंद्रक के अंदर एक संरचना होती है, उसके कहते हैं केंद्रिका। तो यहाँ पर आरएनए होता है। आगे लेते हैं क्लास को, आपको क्लास अच्छी लग रही होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्रक को सर्वप्रथम किसने खोजा और नाम दिया? कोशिका के अंदर जो केंद्रक होता है उसे सबसे पहले किसने खोजा है और किसने उसका नाम दिया है? मैंने आगे भी आपको बताया है कि केंद्रक के खोजकर्ता ये तो हो नहीं सकते, ये कोशिका के हैं, ये हो नहीं सकते, इन्होंने सिद्धांत दिया था, ये भी नहीं है, तो कौन है? रॉबर्ट ब्राउन, जो मैंने आपको आगे अभी बताया था अगले वाले प्रश्न। अगले प्रश्न पर चलते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राणियों में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य? इस बात पर आपको गौर देना है और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राणियों में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य? कौन सा असत्य? ये प्राणियों में जीवन भर स्वयं गुणन करती है, बिल्कुल राइट बात। जो कोशिका होती है वो जीवन भर अपनी संख्या को बढ़ाते चलती है, गुणन करती, तो ये असत्य नहीं है, ये दोस्तों सही है। फिर आगे, ये अंगों के क्षतिग्रस्त ऊतकों की मरम्मत करती है, बिल्कुल बिल्कुल ये बात भी क्या है, सही है। जो कोशिका होती है जो ऊतक घायल हो जाती है उनकी मरम्मत करती है और उनको क्या करती है, सही करती है। अगला देखते हैं, ये एक या अधिक प्रकार की विशिष्ट कोशिकाओं को बनाने की क्षमता रखती है, बिल्कुल ये भी क्या है, सही है। ये एक या अधिक विशिष्ट कोशिकाओं को बनाने की क्षमता भी कोशिका के अंदर होती, ये भी सही है। अगला है, ये केवल भ्रूण में पाई जाती, ये बिल्कुल गलत है और ये आपका क्या होगा, आंसर होगा, ये केवल भ्रूण में ही पाई जाती, ये बात असत्य। ये दोनों अवस्थाओं में, सभी अवस्थाओं में ये पाई जाती। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला है शुद्धतम जीवित कोशिका। इसका मतलब है सबसे छोटी कोशिका किसकी है। संसार की बात कर रहा था, पहले वाला जो प्रश्न था उसमें इसने मानव की बात की थी, अब पूरे संसार को लिया है इसने कि पूरे संसार में सबसे छोटी कोशिका क्या है, जीवाणु की है क्या, माइक्रोप्लाज्मा की है क्या, या विषाणु की है, या इष्ट की है। तो हम क्या है यहाँ पर पॉइंट निकाल लेते हैं। तो हम देखते हैं संसार में सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, एक मिनट, संसार में सबसे छोटी सेल मतलब कोशिका, तो ये होती है माइक्रोप्लाज्मा की। किसकी होती है? ये होती है माइक्रोप्लाज्मा जीवाणु की। ये आपको ध्यान रखना। अगर यहां पर हम सबसे बड़ी बात करते हैं, सबसे बड़ी, तो यहां पर सबसे बड़ी बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका की अगर बात करते हैं तो ये होगा हमारे शतुर मुर्गे के अंडे की होती है। ये बात आपको, दोनों बातें आपको ध्यान में रहना चाहिए। मानव की हमने अभी की है और ये संसार की बात कर रहा है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं दोस्तों, मानव शरीर में, देखो मानव की बात है, मानव शरीर में बृहत्तम कोशिका होती है, तो इसका आंसर मांसपेशी, ये आंसर इसका है नहीं दोस्तों, ये भी इसका नहीं है, ये भी नहीं है, क्या होगा? स्नायु कोशिका। ये मैंने आपको आगे पढ़ा दिया। नर नर के संरक्षण के उत्तरदायी क्रोमोसोम की संख्या होती है, तो ये आपका कौन सा होगा? 60 होगा। हम बात कर लेते हैं कोशिका का क्या है, केंद्रक होता है। कोशिका क्या होता है? केंद्रक होता है। केंद्रक के अंदर दोस्तों क्रोमेटिन जालिका होती है। जब ये जालिका परिपक्व अवस्था को पूर्ण कर लेती है तो वो गुणसूत्र में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। और गुणसूत्र के अंदर ही दोस्तों डीएनए होता है और डीएनए के अंदर ही दोस्तों क्या होते हैं? जीन होते हैं। ये एक श्रृंखला है, ये क्या है? श्रृंखला है दोस्तों। केंद्र के अंदर क्रोमेटिक जालिका, जालिका जब परिपक्व अवस्था में हो जाती है उससे गुणसूत्र बनते हैं और गुणसूत्र के अंदर डीएनए होता है और डीएनए के अंदर जीन पाए जाते हैं। तो हम बात कर लेते हैं मानव में गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों की संख्या, मानव में गुणसूत्रों की जो संख्या होती है, संख्या में ये 46 होते हैं साथियों। लेकिन अगर जोड़ों की अगर बात करते हैं, जोड़ों की संख्या, जोड़ों की क्या है संख्या, तो दो से एक जोड़ा बनता है तो इनकी जो जोड़े होंगे वो साथियों 23 होंगे। अगला प्रश्न लेते हैं, लाइक और कमेंट जरूर करें। अगला है, समसूत्री विभाजन के बाद पुत्री कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या जनन मातृ कोशिका की कितनी रह जाती है। जब कोशिकाओं में हम देखते हैं कोशिका विभाजन तीन प्रकार का होता है। जो कोशिका जो विभाजन होता है वो तीन प्रकार का होता है। तो तीन प्रकार के कौन कौन से होते हैं उनकी हम बात करते हैं। पहला होता है समसूत्री विभाजन, दूसरा होता है अर्ध अर्धसूत्री विभाजन। तीसरा होता है साथियों असूत्री विभाजन, असूत्री विभाजन। इसकी बात कर लेते हैं, ये किसमें होता है? ये होता है आपकी कायक कोशिका, कायक कोशिकाओं में होता है, जो हमारे शरीर की में वृद्धि करती है। हमारे शरीर में कोई चोट लग जाती है, कोई घाव हो जाता है, उसको जो भरने की जो जिम्मेदारी है वो कोशिका की है। उन कोशिकाओं में ये वाला प्रजनन होता है। अगला है ये आपकी जनन कोशिकाओं में होता है। क्या होता है? जनन कोशिकाओं में होता है दोस्तों। ये आपका जो विभाजन होता है वो जीवाणु है, ठीक है, आपका अमीबा है, जिससे सूक्ष्म जीव होते हैं उनमें असूत्री विभाजन होता है। लेकिन समसूत्री विभाजन में जो गुणसूत्रों की संख्या रहती है वो समान रहती है। वो क्या रहती है? समान। 23 इसमें होंगे तो 23 इसमें रहते हैं गुणसूत्र। ये बात आपको इंपॉर्टेंट करनी है, इस पर स्टार लगा के आपको रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अर्धसूत्री विभाजन में जीन विनियम होता है, जीन का विनियम मतलब जीन परिवर्तन होते हैं, तो ये आपकी तीसरा वाला ऑप्शन है। आगे देखते हैं। अगला, मनुष्य में कुल कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? मतलब मानव में कुल कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? यहाँ पर आपसे जोड़े की बात नहीं की है, यहाँ पर आपसे संख्या की बात की गई। तो संख्या देख लेते हैं, 42 है नहीं, 44 भी नहीं है, 48 भी नहीं है, तो कितने हैं? 46। तो जो हमारे क्रोमोसोम होते हैं वो 46 होते हैं संख्या में। अगर जोड़ों की बात करते हैं, कि जोड़े में कितने होंगे, तो जोड़े में दोस्तों ये होते हैं 23 जोड़े, 23 जोड़े होते हैं। ये बात भी आपको ध्यान रखना है। गुणसूत्रों का निर्माण कोशिका के अंदर केंद्रक में होता है। केंद्रक के अंदर जो क्रोमेटिक जालिका होती है और क्रोमेटिक जालिका जब परिपक्व अवस्था पूर्ण कर लेती है तो उनसे गुणसूत्रों का निर्माण होता है। अगला देखते हैं, मानव में निषेचन की क्रिया संपन्न होती है। मानव में जो निषेचन की जो क्रिया होती है वो कहां पर संपन्न होती है, इसकी बात आपसे की। गर्भाशय में, अंडाशय में, या अंडवाहिनियों में, या योनि में। तो गर्भाशय में निषेचन की क्रिया नहीं होती है दोस्तों, इसमें भी नहीं होती दोस्तों, इसमें भी नहीं है। तो जो निषेचन की क्रिया होगी वो आपकी अंडवाहिनियों में होगी। क्या होता है निषेचन की क्रिया देखते हैं। एक शुक्राणु और अंडाणु, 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 इन दोनों के मिलने की जो क्रिया होती है, इस क्रिया को ही निषेचन की क्रिया कहते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी। ये वाली जो क्रिया होती है वो आपकी अंडवाहिनियों में संपन्न होती है, अंडवाहिनियों में संपन्न होती है दोस्तों। कहां पर होती है? आपकी अंडवाहिनियों में संपन्न होती है। शुक्राणु और अंडाणु के मिलने की जो क्रिया होती है उसे निषेचन की क्रिया कहते हैं। ये अंडवाहिनियों में होती है और जब ये बनता है तब इन दोनों के योग को क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है युग मनज, मतलब जाइगोटा। क्या बोलेंगे दोस्तों? इसको बोलेंगे जाइगोटा, जाइगोटा। ये इंपॉर्टेंट जो फैक्ट थे उनको मैं डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ। एक एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने पूरे एमसीक्यू भी देख लिए और समझ लिए तो आपका क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, कौन सा भी कैसा भी एग्जाम हो जिसमें साइंस आती हो। अगला क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कोशिकाओं में से किसमें समविभाजन होता है? अभी हमने बात की, जस्ट अभी बात की है 2 मिनट पहले। समसूत्री कोशिका जो विभाजन होता है इनमें नहीं होता है। इसका आंसर ये कायक कोशिका में होता है, इसमें भी नहीं होता और इसमें भी नहीं होता। ये हमने बात की है। और समसूत्री की हमने अभी बात की थी आपसे, एक बार फिर मैं डिस्कस करता हूँ। इसमें क्या है, इसमें ये कायिक कोशिका में होता है, कायिक कोशिकाओं में होता है दोस्तों, जो हमारे शरीर की काया का निर्माण करती है। इसमें एक बात आपको और ध्यान रखनी है, विभाजन के बाद जो गुणसूत्र होते हैं दोस्तों, गुणसूत्रों की संख्या, गुणसूत्रों की जो संख्या होती है वो क्या होती है? समान होती है। क्या होती है? समान होती है। गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है? समान होती है। आप इस पर स्टार लगा सकते हो। अगले प्रश्न की ओर हम चलते हैं और अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला है, वृद्धि में कोशिका विभाजन होता, मतलब हमारी जो ग्रोथ होती है, जो हमारी वृद्धि करते हैं, वहां पर कौन सा कोशिका विभाजन होता। तो अभी हमने बात की है तो उसका आंसर है समसूत्री कोशिका विभाजन। ठीक है, तो वो इस ये चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
कोशिका बनने से लेकर इसके विभाजन के द्वारा संतान कोशिका बनने तक होने वाली सारी प्रक्रिया को कहते हैं। मतलब ये बोल रहा है कि कोशिका बनने से लेकर और कोशिका विभाजन के बाद इनकी जो संतान उत्पन्न होती वहां तक की जो पूरी क्रिया होती है उस क्रिया को किस नाम से जाना जाता है? उस क्रिया को हम कोशिका का चक्र कहते हैं। कोशिका का चक्र बोला जाता है दोस्तों, कोशिका का चक्र कहते हैं। अगले प्रश्न की ओर हम, अधिकतम प्रकार के आलू में क्रोमोसोम की संख्या होती है। अधिकतम प्रकार के आलू में क्रोमोसोम की संख्या होती है। इस क्वेश्चन को आप कमेंट में इसका आंसर आपको देना होगा। ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, आपकी तैयारी कैसी है। अगले क्वेश्चन पर 21 नंबर का क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है और इसका आंसर ऐसे देना है, 21 फर्स्ट या 21 सेकंड या फिर 21, ऐसे आपको कमेंट में लिख के सेंड करना, ऐसे ऐसे इसके आंसर आपको देना है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी क्रोमोसोम संख्या 24 होती है? मतलब निम्न में से यहां पर दे रखी, इनमें से किस मतलब किस पौधे में 24 गुणसूत्र पाए जाते हैं? ओनली 24 की संख्या दी है दोस्तों, 24, तो 24 है वो आपके मूली में पाए जाते हैं। अगली बात ले लेते हैं, क्या बोल रहा है, क्रोमोसोम मतलब यहां पर क्या है, गुणसूत्र। गुणसूत्र मानव कोशिकाओं में सदैव रहते हैं। जो गुणसूत्र होते हैं वो मानव कोशिकाओं में सदैव रहते हैं। समझ, एकल रूप में, जोड़े में, एक व दो, एकल में रह सकते हैं या जोड़े में भी रह सकते हैं ये, और इनमें से कोई नहीं। तो हम देखते हैं, तो मानव की अगर बात करते हैं, मानव में गुणसूत्रों की संख्या, यहां से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आएगा कि जो संख्या है वो होती है 46। कितनी होती है? वो होती है दोस्तों 46। अगर जोड़े की बात करें तो जोड़े में होते हैं 23, लेकिन ये हमेशा जोड़े में रहते हैं। जैसे नर में अगर बात करें तो नर में ये XY के रूप में रहेगा। अगर यहाँ पर फीमेल मादा की अगर बात करें तो ये XY रहता, मतलब ये हमेशा आपके जोड़े के रूप में प्राप्त रहेंगे। एक मानव के अंदर जो गुणसूत्र होते हैं वो एक जोड़े के रूप में पाए जाते हैं। उसका जो आंसर है वो है जोड़ा।
अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, जीन को कहते हैं, जीन को कहते हैं, जीन को कहते हैं, जीन क्या है? जीन को कहते हैं। अनुवांशिक पदार्थ है क्या? अनुवांशिक इकाई है क्या? पेलिकल है क्या? तो जीन को कहते हैं अनुवांशिक इकाई। हम इस बात कर लेते हैं, देखो अनुवांशिक जेनेटिक, अनुवांशिक इकाई, अनुवांशिक इकाई, तो जो अनुवांशिक जो इकाई है वो आपकी होगी जीन, वो क्या होगी? जीन होगी। अगर बात कर लेते हैं यहां पर, अगर वो पूछ लेता है कि अनुवांशिक पदार्थ, अनुवांशिक पदार्थ आपसे पूछ सकता है, तो पदार्थ में क्या आएगा? डीएनए। क्या आएगा? डीएनए। और डीएनए की फुल फॉर्म होती है di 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 oxo nucleic अम्ल होती है, जो होती है। आपको ये ध्यान रखना, अनुवांशिक इकाई जीन होती है और अनुवांशिक जो पदार्थ होता है वो आपका डीएनए होता है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें आसूत्री विभाजन होता है? मैंने बोला था जैसे जीवाणु हुआ, ठीक है, जो सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे आपका अमीबा हुआ, ठीक है, जैसे आपका नील हरित शैवाल हुआ, क्या हुआ? नील हरित शैवाल हुआ। इनमें जो कोशिका का जो विभाजन होता है दोस्तों वो होता है आपका आसूत्री विभाजन। कौन सा होता है? आसूत्री विभाजन होता है दोस्तों। इसका जो आंसर होगा वो फर्स्ट वाला होगा, नील हरित शैवाल। अगले क्वेश्चन पे चलते। अगला क्वेश्चन है, माइटोसिस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया। माइटोसिस शब्द का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया वो फ्लेमिंग ने किया। किसने किया? कोशिका जो विभाजन, अभी हमारी जो क्लास चल रही है थ्योरी की, उसमें कोशिका के बारे में पढ़ रहे हैं। इसके बाद डायरेक्ट, इसके बाद कोशिका विभाजन की क्लास आपके लिए मैं लेकर आऊंगा, आप उस क्लास को देखना ना भूले, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसमें हम हर एक की बात करें। पेलिकल निम्न में से किसका एक भाग है? तो जो पेलिकल है वो क्रोमोसोम का भाग है। क्रोमोसोम मतलब किसका भाग है? गुणसूत्र का भाग है। किसका भाग है? गुणसूत्र का भाग है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, वे कोशिका अंग जिसमें डीएनए पाया जाता है, मतलब कोशिका के अंदर कौन कौन से अंग है जिनमें डीएनए पाया जाता है? केंद्रक के। तो हम देखते हैं केंद्रक हुआ, माइटोकॉन्ड्रिया हुआ, हरित लवक हुआ, उपरोक्त सभी, तो सभी में पाया जाता है, सभी में पाया जाता है। तो यहाँ बात कर लेते हैं डीएनए, कोशिका में डीएनए, कोशिका में डीएनए बात कर लेते हैं। ये केंद्रक में भी पाया जाता है दोस्तों, ये हरित लवक में भी पाया जाता है, हरित लवक। और जो आप हरित लवक, तो हरित लवक आपकी पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। कौन सी कोशिका में पाया जाता है? ये पादप कोशिकाओं में पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं अगला दिया इसको माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया। तो दोस्तों ये तीनों में ही डीएनए पाया जाता है, इस बात को आपको नोट करके रखनी है। क्वेश्चन आता है डीएनए और आरएनए। आज के प्रश्न बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला है, किसने न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी? ये क्वेश्चन भी आपको मैंने करवा दिया है, अभी करवाया है। तो किसने न्यूक्लिक अम्ल की खोज की थी? तो वो थे आपके शिशिर ने। किसने की थी? तो शिशिर ने की थी दोस्तों। यही दोस्तों दो प्रकार का होता है, एक होता है डीएनए और एक होता है दोस्तों आरएनए। इनके बारे में भी हमने आज बात, इनके फुल फॉर्म भी आपको मैंने बात की। आगे देख लेते हैं, केंद्रिका उपस्थित होती है। केंद्रिका कहाँ पर उपस्थित होती है? ये बात हो रही कि केंद्रिका कहाँ पर उपस्थित होती है, ये क्वेश्चन भी आपको कमेंट में बताना है। आपको आज की क्लास कैसी लगी है, आज के जो एमसीक्यू थे वो आपको कैसे लगे, आप कमेंट में जरूर बताएं। अगली क्लास आपकी जल्द ही अपलोड हो जाएगी। मैं आपसे अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।